दोस्तो अपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बगल वाले घंटे को भी दबादें क्योंकि हम लागते रहते हैं नए-ने बिजनस आइडियाज और नए नी जैनकारी के वाला के लिए अज की वीडियो में हम एक्सरसाइज नोटबूक मेकिंग बिजनस के बारे में बात करेंगे एक्सरसाइज नोटबूक डिमांड की डिमांड काफी सालों से है और इसे स्कुल कॉलेज आफिस अधालत आधी जैसे कामों में यूज किया जाता है एक्सरसाइज नोटबूक मेक एक्सरसाइज बुक और इसे लोकल के मार्केट में सेल करते हैं बात करें एक्सरसाइज नोटबुक मेकिंग मसीन की तो इसमें पांस द्रगी मसीन का यूज करते हैं पहली मसीन है कटिंग मसीन, दूसरी मसीन है रूली मसीन, तीसरी मसीन है सिलाई मसीन, और चौती मसीन है काउंटिंग मसीन, और पांचवी मसीन है प्रेस मसीन exercise book बनाने के लिए आपको rim paper करेदना हुआ जो किसी भी market में आसानी से मिल जाएगा machine और rim paper करेदने के बाद exercise book बनाने के बात करे दो सबसे पहले paper cutting machine से rim paper को एक मान्य size में काट लेते हैं और उसके बाद plain paper पर lining के लिए rolling machine का यूज करके lining कर लेते हैं और page की serial number के लिए counting machine का use कर numbering कर लीते हैं और इसके बाद हम सिलाय machine के मादव से book को seal करके heart paste machine का use करके press करते हैं जिससे book एक सही तरीके से bind हो जाता है इसके बाद book की अच्छा दिखने के लिए cover page का use करते हैं जो किसी भी बुक का first place होता है, cover page को हम design का करके योज कर सकते हैं और cover page पर हम अपनी brand का नाम दे कर भी इस notebook को अच्छी तरीकी से save कर सकते हैं machine को चलाने के लिए 1 से 2 HP motor और 220 बोर्ड की ज़रुत पड़ती है exercise notebook machine की कीमत की बात करें तो आपको सारी machine पांच से 6 लाग रुपर तक में मिल जाता है और raw material की कीमत की बात करें तो ये kg के हिसाब से मिलता है जो कि 60 से 70 रुपर kg के हिसाब से मिल जाता है इसकी price क्वालिटी पर depend करता है इसका rate अलग हो सकता है machine और raw material seller दोनों का link में description box में दे दिया है आप वहां जाकर machine और raw material seller से contact कर सकते हैं और इस business को start कर सकते हैं क्वाल प्राइब कर दोनों जाता है दूस्तों चलिए बात कर लेते हैं कि इससे कितना प्रॉफिट कर सकते हैं आपको प्रॉफिट रिपोर्ट के माधिम से आपको बताने जा रहे हैं देखिए इसमें टोटल कोश्ट आपको लएगा एक केजी प्रोडक्टन करने में अर्शाट रॉपिया जिसमें चपन रॉपिया का पेपर होगा चार रॉपिया का लेवर खर्च और एलेक्रिसिटी और आठ रॉपिया आपका जो है उपर का जो कौबर आता है गत्ता जिसको बोलते हैं वो लगवर आर्शाट रॉपिया आपको एक केजी प्रोडक्टन करने में इन्वेस्ट हो जाता है जिसका सेलिंग प्राइस जो है होल्सेल में पचासी रॉपिया पर केजी यानि एक केजी अगर आप सेल करते हैं तो पचासी रॉपिया में सेल होता है तो profit एक केजी पे होगा लगभग आपको 70 रूपिया तो 17 रूपिया आपको यानि 17 रूपिया आपको एक केजी पे profit होगा और आप जो है उस मशीन से छोटा वला मशीन से जिसका price चाड़े 5 लाख से 6 लाख है उसका जो है उससे आप 50 केजी परावर production कर सकते हैं अराम से उस आप आठ गंटा अगर काम करेंगे तो लगभग 400 केजी कर देंगे एक घंटा में 50 केजी होता है तो तो टोटल प्रॉफिट आठ गंटा में कितना हो गई आठ गंटा यानि एक दिन में 400 और गुना 17 तो 68 रूपिया आप एक दिन में इससे profit कर सकते हैं और आप इस तरह से 30 दिन काम करते हैं तो अराम से 30 को 68 सो से मल्टिप्लाइ करेंगे तो लगभग 2,40,000 रूपिया हो जाता है माल लेते हैं 40,000 और एक्षेंस हो जागा तब भी आप जो है महीना में 2,00,000 रूपिया और कर पाएंगे झाल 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 झाल